पत्र लेखन पत्र लेखन पत्र किसे लिख रहे हैं तो जानते हैं पत्रों के कितने प्रकार होते हैं पत्रों के प्रकार इस बात पर मुख्यतर निर्भर करते हैं कि आप किसे पत्र लिख रहे हैं पत्र अगर आप अपने संबंदियों रिष्दार परिवार के लोगों को लिख रहे हैं तो ये अनौपचारिक पत्र हो जाएंगे और इनके अतरिक्त जो पत्र लिखे जाएंगे वे आपचारिक पत्र की श्रेणी में आएंगे तो हम कह सकते हैं कि पत्र मुख्यतर दो प्रकार के होते हैं आपचारिक इंग्लिश में हम फॉर्मल कहते हैं आपचारिक पत्र और फॉर्मल पत्र दूसरा अनौपचारिक पत्र इंग्लिश में हम कहेंगे informal letters एक अच्छे पत्र की क्या विशेष्टाएं होने चाहिए भाषा सरल होने चाहिए और सब्भ्य होने चाहिए जिसे हम लिख रहे हैं उसके अनुरूप होने चाहिए विचारों की इस पस्टता अवश्य होनी चाहिए जो भी कुछ हम लिख रहे हैं वह पढ़ने वाले को समझाना चाहिए और पत्र को प्रारूप के अनुसार लिखेंगे, फॉर्मेट के अनुसार लिखेंगे तो बहुत ही प्रभावी हो जाएगा जिस पत्र में जितनी स्वाभाविकता होगी वह उतना ही पढ़ने वाले के उपर असर छोड़ सकेगा तो आईए देखते हैं कि आपचारिक पत्र क्या होते हैं आपचारिक जिने हम इंग्लिश में फॉर्मल लेटर भी कहते हैं ये किन को लिखे जाते हैं? जिन व्यक्तियों के साथ व्यक्तिकत या पारिवारिक संबंद नहीं होते उन्हें लिखे जाने वाले पत्र अपचारिक पत्र कहे जाते हैं ये मुखेता निम्न प्रकार के हो सकते हैं आवेदन पत्र जिसमें हम एप्लिकेशन लिखते हैं शिकायती पत्र जिसमें हम किसी बात की शिकायत करते हुए पत्र लिखते हैं फिर संपादक ये पत्र जो किसी अखवार के पत्र के पत्रिका की संपादक को लिखे जाते हैं फिर पुष्टाश संबंधि पत्र किसी बात की जानकारी आपको चाहिए उस विशय में पुष्टाश करते हुए पत्र लिख सकते हैं या फिर कोई सूचना देते हुए आप कहीं पत्र लिख रहे हैं व्यावसाइक पत्र, व्यावसाइसे सम्मंदित पत्र या अन्य पत्र जैसे कि निवेदन, प्रशनशा या किसी बात का अनुरोद करते हुए पत्र जब हम लिखते हैं तो उसे हम आपचारिक पत्र कहते हैं तो अब हम देखते हैं कि आपचारिक पत्र की अंग क्या है अब हम देखते हैं आपचारिक पत्र के क्या अंग होते हैं पार्ट्स ओफ लेटर तो सबसे उपर बाय हाथ पर ये जैसे सपोस ये पत्र है आगे में दिखाऊंगी किस तरह से लिखना है तो पत्र प्रिशक यानि जो पत्र भेजने वाला है उसका पता अब डिफ्रेंट डिफ्रेंट बुक्स में आपको थोड़ा बहुत अंतर प्रार और दिनांग विशय के पहले और पत्र प्रापक के पते के बाद लिखे जाती है तो ठोड़ा बहुत अंतर है परनतु जो सबसे दिख्मानने है उसको हम फॉलो करेंगे यहाँपर तो सबसे पहले आप लिखेंगे पत्र प्रिशक का पता यानि आपका आप पत्र लिख रह किसी संस्था को ही जा रहा है तो वहां पे आप किसी ना किसी पद के अधिकारी को पत्र को लिख रहे हैं तो जैसे कि स्कूल में लिख रहे हैं तो प्रधानाचार्य को लिख रहे हैं या किसी मुख्य शिक्षक को लिख रहे हैं किसी विशय के शिक्षक विशेश को लिख रह विशय, subject यह important है, subject लिखना आपचारिक पत्र में important है, उसकी बाद आप लिखेंगे संबोधन, जो जिसको भी लिख रहे हैं, उसका उचित आदर सूचक शब्दा आप यहां लिखेंगे संबोधन में, और उसकी पश्चात आपको सीधा अपना मूल विशय स्टार्ट करना है अभिवादन नहीं लिखना है, आपचारिक पत्रों में greetings नहीं लिखे जाते, नमस्ते, सादर प्रणाम, इत्यादी नहीं लिखा जाता, फिर मूल विशय समाथ करने के बात पत्र की समाथ्ति करें, आपचारिक वाक्य से समाथ्ति करें, और दो याती ना नुछेद में मू अगर आपके पत्र के विशय के अनुसार होगा, अगर आप इस स्कूल में किसी को लिख रहे हैं तो उसके हिसाब से आम लिखेंगे आग्याकारी शिष्य गलड़की है, तो शिष्य लिखेगी और अगर आप संपादक या किसी अन्यादिकारी किसी अन्याकारेले में पत्र भेज रहे हैं तो भवदिये आप वहाँ लिखेंगे अब देखते हैं कि इसका किस प्रकार से यह प्रारूप बनता है तो सबसे उपर पत्र भेजने वाले का पता पहला और चूंकि आप लिख रहे हैं तो आप परिक्षा भवन लिखेंगे और आबसा केंद्र लिखेंगे उसके पस्चात दिनांक यानि तारिख लिखेंगे और फिस सेवा में जो भी जिस व्यक्ति को भी आप भेज रहे हैं उसका पद और उसका पता जैसे किसी मुख्य चिकित साधिकारी को भेज रहे हैं तो आप लिखेंगे मुख्य चिकित साधिकारी है स्वास्त केंद्र दिल जो भी पता है और फिर उसके बाद यहां पर विशय जो आपके पत्र का मुख्य विशय है जैसे आपको कहीं जैलापूर्ती की समस्या है तो जैलापूर्ती की समस्या है तू इतना आपने या आपको बिजली बार-बार कटने की शिकायत है तो बिजली के बार-बार कटने की शिकायत तो जो आपका मुख्य विशय है पत्र लिखने का वह आप यहाँ पर लिखेंगे उसे अंडरलाइन कर देंगे उसके पश्चाता उचित आदर सूचक संबोधन यहां लिखेंगे माननिय महोदय और आप कोई कौम यहां पर नहीं लगाएंगे महोदय के बाद उसके बाद विशय का विस्तार करेंगे अपनी समस्या लिखेंगे यह अपना सुझा या जो भी विशया आपको मिला है उसको यहांपर विस्तार से लिखेंगे दू अनुच्छी अक्सर दू अनुच्छी काफी होते हैं विशय का विस्तार करने में क्योंकि पांच अंकों का आपका यह प्रश्ण है आप 20 से 30 शब्दों में यहां लिख सकते हैं उसके बाद आप लिखेंगे धन्यवाद और उसके बाद स्वनिर्देश भवदिये या जो भी आपका विशह है उसके अनुसार अगर आप प्रधानाचारे को लिख रहे हैं तो आपका आग्या का रिशिश्य लिख सकते हैं और अपना नाम नहीं लिखना अगर प्रश्म में कोई नाम दिया गया है कि आप रमेश नगर के रहने वाले मोहन है तो इस तरह से आपको मोहन लिखेंगे तब यहाँ पर अदवाइस आपका खगा लिखेंगे ठीक है तो यह है आपका प्रारूप है आपचारिक पत्र लिखने का और अब देखिए इसी प्रारूप का अनुसरन करते हुए पहले ब्रेशक का पता फिर दिनांग और प्रापक का पता और उसके बाद विश्य लिखा गया है और माननिय महोदय लिखने के पच्चार मैटर पूरा तीन पेरग्राफ में लिखा है उसके बाद धर्नेवार भवदिय और कखगा नाम के स्थान पर अब एक उधारण देखते हैं एक नामुना जो एक मॉडल आंसर शीट में से लिया गया है यहाँ पर सेवा में यहाँ पर देखिया आप इस बच्चे ने पहले पता नहीं लिखा जो एकदम सही है दौना प्रारूप मैंने कहा सही है एक जिसमें पता हम प्रेशा का पहले लिखते हैं संडर का और एक में पता जिसमें बाद में लिखने हैं तो यह जो लिखा है यह जल विबोर्ट मिन्यस्पैल्टी के अंडर आता है तो नगर निगम लिखा काखा गा नगर निगम और काखा गा नगर लिख दिया उसके बाद एक पंक्ती छोड़कर बड़ी सुच्चता के साथ यह कारे किया गया है यहाँ पर दिनांग लिखी गई है एक बात और जिस प्रकार से यहाँ पर पांच तीन दुहाजार चौदा लिखा गया है इस प्रकार भी आप तारिख लिख सकते हैं कुछ बच्चे पूरा लिखते हैं पांच फिर मार्ज लिखेंगे मां आकी मातरा इस तरह से तो आप कम से कम वरतनीत रुटी करना चाहते हैं तो इस प्रकार से दिनांख लिख सकते हैं उसके बाद आप एक पंक्ती छोड़कर विशय लिखें दूशित जल की आपूरती के कारण जन सामान्य को हो रही कठिनाई तो यह है पत्र का विशय है मुख्य विशय है उसकी पस्षात यहाँ जो संबोधन उन्होंने दिया है है मानने वर सही है यहाँ लिखा है सवीने निवेदन यह है कि पिसलिए कुछ दिनों से हमारे इलाके में दूशित जल की आप उड़ती कर पिर आप अपना मैटर लखेंगे और पिर जो दूशा अलोचिय है उसमें किस तरह से उन्होंने एक पंक्ती फॉर्मल लैटर में य उन्होंसे क्या अपिक्षा कर रहे हैं आप अपने अपनी इस शिकायत पर जल्दी से जल्दी कारवाई की अपिक्षा उन्होंसे करते हैं तो आशा कर रहे हैं उसके बाद उन्होंने साध धन्यवाद लिखा है और फिर भवदिया और भवदिया की जेगे नाम के नहीं लि सही है अब हम देखते हैं यहां कि यहां भी इस प्रकार से दूसरा एक लेटर है इसमें भी सेवा में लिखने के बाद संस्ता अध्यक्ष गांधी स्मृतिय संस्ता कखगर नगर विशय जो है वो थोड़ा सा बड़ा लिखा है आप छोटेची छोटा उसको करने की कोशिश कि करें फिर महोदय जो संबोधन है फिर उन्होंने उसके बाद सारा कसारा अपना जो भी पत्र का मैटर है वो यहां पे पूरा लिखा है इसके बाद सदन्यवाद भवदिया शात्राग्या काका नगर दिनांक अंत में अब यहां पे देखिए दिनांक अंत में लिखी गई है यह भी सही है दिनांक आप शुरू में सैंडर्स एड्रस के बाद लिखें सही है दिनांक अगर विशय से पहले लिखी जाती है तब भी सही है और दिनांक अगर अंत में लिखी जाती है तब भी सही है तो दिनांक लिखने के तीनों तरीके मान्य है, acceptable है आप किसी भी तरह से इसको लिख सकते है तो आप देखते हैं कि अनपचारिक पत्र क्या होते है अनपचारिक पत्र जिन व्यक्तियों के साथ हमारे व्यक्तिकत संबंध होते हैं पारिवारिक संबंध होते हैं उन्हें लिखे जाने वाले पत्र अनवचारिक पत्र कहलाते हैं मित्रो संबंदिवादी को लिखे जाने वाले पत्र ही अनवचारिक पत्र होते हैं अब ये कई प्रकार के होते हैं बधाई देते हुए अगर हम कोई पत्र लिखते हैं तो बधाई पत्र कहलाते हैं धन्यवाद देते हुए पत्र, धन्यवाद पत्र, शुबकामनाय पत्र, निमंतरन पत्र, सम्वेधना पत्र या फिर कोई सूचना सद्भावना प्रकट करते हुए जब हम पत्र लिखते हैं तो वे पत्र अनुपचारिक पत्र कहलाते हैं अनुपचारिक पत्र के क्या-क्या अंग होते हैं पत्र भीजने वाले का सबसे उपर हम पता लिखेंगे जो भी पत्र भीज रहा है और परिक्षा में आप लिख रहे हैं पत्र तो आप सबसे उपर परिक्षा भावन अबसा केंदर अपना पता लिखेंगे अगर प्रश्ण में कोई पता दिया गया है तो वह लिखेंगे उसके बाद आप लिखेंगे दिनांक, तारीख और फिर तेसरे नमबर पे आएगा संबोधन और संबोधन के लिए कौन से शब्द होंगे यह आप तै करेंगे कि आप किसे पत्र लिख रहे हैं उससे आपका क्या संबंध है जैसे संबंध अगर माता पिता है आप अपने माता पिता को लिख रहे हो या कुई भी आपसे बड़ा है, उसको लिख रहे हो तब संबोधन जो भी लिखा जाएगा वैं आधर सूचक शब्दों में लिखा जाएगा जैसे पूजनिय, पूजय, परम पूजय, आदर्निय, इत्यादि फिर अगर हामुम्र हैं तो हम प्रिय, स्नेही, आधिव शब्दों से संबोधित कर सकते हैं और अगर आपसे छोटा है, छोटी बहन हो सकती है, भाई है या आपका शिष्य है तो आप उसे नाम लेकर संबोधित कर सकते हैं, उसके आगर प्रिय भी लगा सकते हैं तो यहाँ संबोधन आपको पत्र पाने वाले से आपके संबंद पर निर्भर करेगा उसी तरह अभिवादन के लिए कौन सा अभिवादन शब्द आपको यूज करना है, लेटर में लिखना है यह भी आपके संबंद पर निर्भर करेगा जिससे आप पत्र लिख रहे हैं उससे आपका क्या संबंद है, संबंद है अगर वियां आपसे बड़ा है तो आप साधर चरण परश प्रणाम नमस्ते साधर प्रणाम इत्यादी लिखेंगे अगर आपका हामुम रहे तो आप सब प्रेम नमस्ते मादुरिस म्रती इत्यादी लिखेंगे और अगर आपसे छोटा है तो चिरंजी, वी रहो, सुभाशी, आश्रिवास, इत्यादी लिखेंगे और ये सब लिखने शुरुवाती हिस्सा लिखने के बाद आप जो मुख्य भाग लिखेंगे तो वहाँ विशे का विस्तार देंगे विशे का विस्तार आप तीन पैरग्राफ में करेंगे तो जो पहला पैरा होगा उसमें आप अपनी कुशल शेम बताते हुए आप उसकी कुशल शेम के बारे में भी पुछेंगे उसके पस्चात आप जो दूसरा पैराग्राफ लिखेंगे वह मुख्य बात कहता हुआ होना चाहिए जितना भी आपका जो भी आप पत्र में अपने विशे को इस्तार दे रहे हैं मुख्य तर वहाँ आप अपने बात को लिखेंगे कविस्तार देते वे हमें तीन पैरग्राफ बनाने पहले पैरग्राफ में आप लिखेंगे कि आप कैसे हैं मैं कैसा हूँ जो भी है कुशल शेम बताते वे एक दो लाइने लिखनी है फिर मुख्यबाद जो एवद दूसरे पैरग्राफ में लिखनी है और तीसरे पत्र पाने वाले से अपना संबंद बताते हुए लिखेंगे तो पतर पाने वाले से आपका क्या स Нов है जैसे कि बड़े हैं तो आपका अग्याखारी आपकी पिता या माता है या जो भी आपका ृह आप यहां लिख सकते हैं समापन शब्द में आपसे बड़े हैं तो आपका आग्यकारी जो भी है आप भतीजे हैं भानजे हैं पुत्र हैं पुत्री हैं वो लिख सकते हैं फिर हम उम्र हैं तो आप तुम्हारा मित्र तुम्हारी सक्षी आदी लिख सकते हैं, पिर छोटा है तो तुमारा सुभा कांक्षी इत्यादी संबंद अवश्य। लिखते हैं। तुमारा बड़ा भाई, दीदि इस प्रकार से आप लिख सकते हो। फिर जब नाम लिखने की बारी आती है, तो आपको अपना नाम नहीं लिखना है। अगर पत्र में प्रश्ण पत्र में आपको जो प्रश्ण दिया गया है उसमें कोई नाम लिखा है कि अपने चोटे भाई राजु को आप लिख रहे हैं तो आप ये हैं आप आपका नाम दिया है लिखने वाले का नाम अगर वहां दिया है कि आप मोहन है अपने चोटे भाई राजु को लिख रहे तो उसी प्रकार से आपको नाम लिखना है अन्य था आपको कखग लिखना है अब यहां देखते हैं एक अच्छा नमुना जहां चात्रा ने या चात्र ने जो भी है इस उतर पस्ति का में जिनों ने उतर लिखा है सबसे उपर परिक्षा भवन शहर फिर उसके बाद दिनांक फिर क्योंकि मित्र को लिखा जा रहा है तो मित्र का नाम प्रिय मित्र दिनेश अगली पंक्ती में अभिवादन शुप्रभाद उसकी पच्चात इनोंने जो है पूरा मैटर पैरग्राफ में लिखा है तो आप आगे देखेंगे अगले पंने पर किस तरह से अगला पैरग्राफ हम देख सकते हैं तो यहाँ पर इन्होंने तीन पेरग्राफ में अपनी बात समात्त की है और अंतिम पेरग्राफ में कुछ इसे तरह से आपको भी लिखना होता है कि बड़ों को प्रणाम, छोटों को आशी, शिया, छोटों को प्यार, इत्यादिम अंत में संबंद बताते हुए आपको लिखना है तुम्हारा मित्र, तुम्हारी सकी जो भी है, तो यहाँ पर लिखा है तुम्हारा मित्र, कह, गह, तो यह है प्रारूप की अनुसया लिखा गया एक नमुना है अब एक यह पत्र भी देख लेते हैं, यह भी अनुसचारिक पत्र का एक अच्छा नमुना है, यहाँ जो पता लिखा है, वह काल्पनिक होगा, आप भी काल्पनिक पता लिख सकते हैं, अगर आप परिक्षभवन नहीं लिखना चाहते, लेकिन अच्छा है कि लिखी गई है तो दिनांक लिखी और उसके बाद संबोधन, अभिवादन, पहला पैरग्राफ, दूसरा पैरग्राफ और यह है तेसरा पैरग्राफ, तो तीन पैरग्राफ में पूरी बाद खतम कर दी गई है और फिर यहाँ पर संबंद, संबंद, यहाँ लिख दिया है पत्र पाने वाले से आपका संबंद, और यहाँ आपने नाम लिखा है कहखा गा, ठीक है, तो यह भी एक अच्छा नमोना है, धन्यवाद, आशा है आपको पत्र लिखन अच्छे से समझ में आ गया होगा, खर स्में आपको पत्ख अच्छा नमोना है, झाल झाल